दोस्तों, आज हम गेहूँ के आटे से बहुत ही अच्छा नाश्ता बना करके तैयार करेंगे। यदि आपके पास किसी भी प्रकार की कोई दाल बच जाए तो आपको उसे फेंकना नहीं है। फेंकने से पहले आप इस तरीके का एक बार रेसिपी देख लें तो आप ज़रूर ट्राई करना। देखो, हमने इसमें थोड़ा सा नमक डाल दिया है, हमने दो कप गेहूँ का आटा लिया है। यदि आप मैदा से बनाना चाहते हैं तो मैदा से भी बना सकते हैं। थोड़ी सी हम इसमें अजवाइन डाल देंगे। अजवाइन डाइजेशन के लिए अच्छी होती है और खाने में भी बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट आता है। हमारी एक कटोरी अरहर की दाल बची हुई है, उसका हम बहुत ही टेस्टी नाश्ता बना करके तैयार करेंगे। जितनी भी क्वांटिटी में आप इस रेसिपी को बनाना चाहते हैं उतनी ही आप दाल ले लें और उतना ही आप आटा ले लें। सबसे पहले हमें इस आटा में जो आटा लिया था, हमने आटा में पानी नहीं डालना है, हमें दाल डालनी है। जितनी दाल इसमें आ जाएगी उतनी ही हम इसमें डालते जाएँगे और जब ज़रूरत पड़ेगी तो इसमें हम थोड़ा बहुत आटा भी और लगा सकते हैं, या फिर आपको कि, किसी पानी की ज़रूरत पड़ेगी तो आप इसमें पानी भी डाल सकते हैं। लेकिन आपको पहले थोड़ी थोड़ी सी दाल डालती जानी है और अच्छे से आटा को मिक्स करते जाना है। जब आपकी कोई भी प्रकार की दाल बच जाए तो आप किसी भी तरीके का इसका नाश्ता बना करके तैयार कर सकते हैं, आपको इसको फेंकना नहीं। देखो, हमने आटा लगा करके तैयार कर लिया है। अब हम इसकी पूड़ियाँ बेल करके तैयार करेंगे। यदि आप पतली पतली पूड़ी बेलना चाहते हैं पापड़ की तरह तो आप उसको भी इसी दाल से बना सकते हैं, नहीं तो आप जैसे आप पूड़ी बेलते हैं उसी तरीके से आप इसको भी बेलते जाएं और आराम से आपकी जो पूड़ियाँ हैं बहुत ही अच्छी अरहर की दाल की पूड़ी बन करके तैयार होगी। यकीन मानिए दोस्तों, इतनी टेस्टी लगती हैं खाने में कि आप एक बार बना लेंगे तो आप सादा पूड़ी कभी नहीं बनाएंगे। ना तो इसमें कोई झंझट रहती है, ना ही देखो बेलने में दिक्कत पड़ती है। बहुत ही आराम से यह बेल करके तैयार हो जाती है, बिल्कुल भी फटती नहीं है। यदि आप सूखा आटा लगा करके इसको बेलना चाहते हैं तो सूखा आटा भी लगा करके बेल सकते हैं, नहीं तो आप थोड़ा सा इसमें तेल लगा लें, तेल या रिफाइंड लगा लें, उससे भी इस तरीके की पूड़ियों को आप बेल करके तैयार कर सकते हैं। चार पांच पूड़ी को आप बेल करके रख लें और गैस पर कढ़ाई रख दें। कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल डाल दें, ऑयल को हम गर्म होने देंगे। जब ये हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हम इसमें एक एक करके पूड़ी डालते जाएंगे और जो हमारी पूड़ियाँ हैं, पूड़ियों को हम अच्छे से सेक करके तैयार कर लेंगे। थोड़ा सा हमने इसमें आटा डाला है, एक बार हम ऑयल को चेक करके देखेंगे कि हमारा आटा अच्छे से गर्म हुआ है या नहीं। देखो, जो हमारा आटा है अच्छे से गर्म हो चुका है। इसमें हम एक एक पूड़ी डालते जाएंगे और अच्छे से इनको सेकते जाएंगे। जब आप इस तरीके से पूड़ी बनाएंगे तो जो आपकी पूड़ी है बहुत ही सॉफ्ट बन करके तैयार होगी, एकदम बिल्कुल मुलायम पूड़ी और एकदम बिल्कुल फूली फूली, खाने में बहुत टेस्टी लगती है। एक एक करके हम इस तरीके से पूड़ियों को सेक करके तैयार कर देखो हमारी एकदम भी लोग कितनी अच्छी फूली फूली पूड़ियाँ बन रही हैं। और देखो खाने में बहुत टेस्टी लगती हैं, देखने में भी अच्छी लगती है। अब जब किसी को खिलाएंगे तो आपकी सभी लोग तारीफ़ करेंगे। देखो ना तो इसमें कोई झंझट है, ना ही इसमें कोई किसी प्रकार का मसाला बनाना है। जो आपकी दाल बच जाए उसी दाल से आप इस पूड़ी को बना करके तैयार कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, हमने इतनी सारी पूड़ियाँ बना करके तैयार कर ली है, एकदम बिल्कुल सॉफ्ट पूड़ी बनी है। चाहे आप जितनी देर तक इनको रखे रहना, इसी तरीके से आपकी बिल्कुल एकदम मुलायम पूड़ी बनी रहेगी। यदि आप इसको किसी तरीके की सब्जी या चटनी के साथ खाना चाहते हैं तो खा सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे ही इसको खा सकते हैं, क्योंकि दाल में हमारा अच्छे से तड़का लगा हुआ था और जो हमने नमक भी डाला था और इसमें थोड़ी सी अजवाइन डाल दी थी, इतने में ही इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है। और वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आप कभी भी इस तरीके की पूड़ी को बना करके तैयार कर सकते हैं। यकीन मानिए दोस्तों, इतनी टेस्टी लगती है कि आप हमेशा इसी तरीके से बना करके तैयार करेंगे। यदि आपके बच्चे नहीं खाते हैं दाल तो आप इस तरीके से पूड़ी बना करके उनको खिला सकते हैं।